Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती। आज जो टॉपिक है वो है enforcement of safety laws, है ना। सेफ्टी लॉज को, है ना, सुरक्षा के जो कानून है, जो लॉज है, उनको लागू करवाना। चलो सबसे पहले आप क्या लागू कर दो भाई, लाइक एंड शेयर करना लागू कर दो, है ना। मैंने क्या करा, बोला लाइक एंड शेयर, यानी मैंने क्या बात बोली, है ना, मैंने प्लान करा, मैंने कानून, मैंने बोला। अब उसको इंप्लीमेंट, लागू कौन करोगे, आप करोगे लाइक एंड शेयर करके। जल्दी जल्दी से इंप्लीमेंट करो मेरी बात को। चलो देखो, हम जो हमारा Chapter है वो हम law and safety social justice का पढ़ रहे हैं, है ना। लास्ट क्लास में हम एग्जाम्पल से समझ रहे थे कि क्या वर्थ है जो इंडियन वर्कर्स हैं, अगर हम बात करें उनकी क्या वर्थ है। उनकी वर्थ इतनी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि रीजंस है कि जनता तो पहले बात तो बहुत ज़्यादा लोग हैं, ऊपर से एम्प्लॉयमेंट उतना है नहीं। जो मालिक लोग हैं, जो एम्प्लॉयर हैं, उनको ये पता है हमारी कमज़ोरी, हमारी वल्नरेबिलिटी, उनको ये चीज़ बहुत अच्छे से पता है, जिसका वो फ़ायदा उठाते हैं, है ना। कैसे वो क्या करेंगे, कम वेजेस में इन लोगों को रख लेंगे लंबे लंबे समय तक, है ना, लंबे लंबे ड्यूरेशन जो है आवर्स काम कराएँगे और वेजेस उतनी देते नहीं है, वर्किंग कंडीशन उतनी अच्छी होती नहीं है ना, जो आप आसपास का इन्वायरमेंट है या जो सेफ्टी मेजर्स हैं वो भी कुछ लेते नहीं है, कॉस्ट कटिंग करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि इनकी तो मजबूरी है, ये तो काम करेंगे ही, है ना। इनको अगर यहाँ से इनकी चली जाएगी नौकरी तो फिर दूसरी जगह कहाँ करेंगे, है ना। डरते हैं सब कि अरे यार यहाँ से अगर दाना पानी उठ गया तो दूसरी जगह भी मिलना बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल से मिलेगी, आजकल वैसे ही नौकरी की इतनी ज़्यादा मार चल रही है, है ना। सही बात है कि नहीं है? तो इससे हमें क्या समझ में आता है कि वर्थ नहीं है वर्कर्स की, ठीक है। और जो बाहर की कंपनीज है इंडिया में क्यों आ रही है, क्यों सेटअप होती है? क्योंकि यहाँ के जो वर्कर्स हैं वो कम सैलरी में भी काम करने को, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा काम करके देने को रेडी रहते हैं और करते हैं, है ना। उनको आदत भी हो जाती है और उनको पता है भाई मजबूरी है, इसलिए कंपनी क्या करती है, अपना फ़ायदा देखती है। उनके लिए तो बढ़िया है कि सही है, यहाँ पे तो हमें चीप रेट में लेबर्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो यानी वर्कर की वर्थ फिर से मैं कहूँगी कम है, है ही नहीं, है ही नहीं तो क्या ही बोलेंगे, लेकिन कम है। क्लियर? अब ये क्या बात हो रही है आज की कि enforcement of safety laws, ये जो सेफ्टी लॉज बने हैं, है ना, उनको लागू करवाने की बात। As the lawmaker and enforcer, the government is supposed to ensure that safety laws are implemented. As a lawmaker, है ना, गवर्नमेंट क्या करती, कानून बनाती है, और एनफोर्सर कानून को लागू करवाने का भी काम करती है। तो the government is supposed to ensure that safety laws are implemented. Government क्या करती है, गवर्नमेंट ये इंश्योर करती है कि जो सेफ्टी लॉज है ना, ये भाई इंप्लीमेंट भी होने चाहिए, ठीक है, बना दिए हो गया, लेकिन वो ये भी ध्यान रख के चलती कि इनको लागू भी करना है। It is also the duty of the government to ensure that the right to life guaranteed under Article 21 of the Constitution is not violated. किसकी बात हो रही है? Light, uh, right to life guaranteed under Article 21. Article 21 के अंडर क्या है, क्या दिया है? राइट टू लाइफ गारंटीड है ना, जो गारंटीड लाइफ की हम बात कर रहे हैं, आर्टिकल 21 के अंडर हमें दिया हुआ है। क्यों दिया है? हम लोगों के लिए दिया है। तो गवर्नमेंट ये भी ध्यान रख के चलती है कि अगर इनके लिए कुछ दिया है, है ना, जनता को ये राइट दिया है, तो ये वॉयलेट ना हो, है ना, ये टूटे ना। किसने दिया है? कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है। तो ये भी ध्यान रखती कि ये कानून टूटना नहीं चाहिए, ये जो लॉ है टूटना नहीं चाहिए। What was the government doing when there were such blatant violation of safety standards in the UC plant? Government तब क्या कर रही थी? गवर्नमेंट तब क्या कर रही थी जो सेफ्टी मेजर पे ध्यान नहीं गया, ये जो रूल्स इतने बुरी तरीके से है ना, जो बिल्कुल इतने ज़्यादा उससे तोड़े गए, जो सेफ्टी मेजर्स हैं, है ना, इतना ज़्यादा उसको ध्यान नहीं दिया गया, उस वक्त क्या कर रही थी गवर्नमेंट? सही बात है, आपके माइंड में क्वेश्चन आया होगा ना कि हम सरकार के काम की बात कर रहे हैं, तो जब ये यूसी प्लांट का इशू हुआ, जो लॉज बने हुए, तब कहाँ थे एक लॉ, तब कहाँ थे कानून, तब कहाँ थी सरकार, जो इतना लोगों ने सहा, इतना ज़्यादा सफ़र करा, कंपनसेशन भी उतना कुछ था नहीं, तो तब कहाँ गई थी गवर्नमेंट? ठीक है, चलो। First, the safety laws were lax in India. Second, even these weak safety laws were not enforced. अब जो सेफ्टी लॉज हैं, है ना, वो क्या करती है, लैग करती, इतनी ढीली है हम ये कह सकते। कैसी जो हमारी इंडिया में जो अगर सेफ्टी लॉज है वो क्या है, ढीले, इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं है, इतना ज़्यादा कोई मतलब इसको सीरियस तरीके से लेता नहीं कि भाई ठीक है सेफ्टी के लिए कुछ अच्छा हम करें हाई लेवल का, नहीं, ऐसे ही बस, या है ही नहीं। Second, even these weak safety laws were not enforced. Even ये जो सेफ्टी लॉज है ना, जो सेफ्टी के लिए कानून है, ये क्या है, ये वीक है और इन्फोर्स नहीं करे जाते। वीक तो है ही और इन्फोर्स भी नहीं करे जाते, लागू भी नहीं करते। Government officials refused to recognize the plant as hazardous and allowed it to come up in a populated locality. अब गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने क्या करा, उन्होंने रिफ्यूज कर दिया कि भाई जो, अ, प्लांट है, है ना, ये जो प्लांट है ये हजार्डस नहीं है। गवर्नमेंट ने जब अब ऑफिशियल्स लोगों ने ही कह दिया, मान लिया, सरकार ने ही बोल दिया, तो अब क्या हो सकता है? और सरकार ने क्या बोल दिया, इनको अलाउ कर दिया कि आप क्या कर सकते हो, पॉपुलेटेड लोकेलिटी में आप काम कर सकते हो। अब आप समझ सकते हो, इतनी जान जाने के बाद भी, इतना ज़्यादा बर्बादी होने के बाद भी सरकार इस चीज़ को क्या बोल रही है, उस कंपनी को कि हजार्डस नहीं है, आप आओ, आप दोबारा से क्या कर सकते हो, चालू कर सकते हो।
अलाउ कर दिया, ठीक है। When some municipal officials in Bhopal objected that the installation of an MIC production, MIC production unit in 1978 was a safety violation, the position of the government was that the state needs to the continued investment of the Bhopal plant which provided jobs. अब जब ये आ रही थी, जो आई थी यूसी प्लांट है ना, यूनियन कार्बाइड का जो जो गैस आई थी ना, इसके अंदर थी जहरीली गैस, इसकी बात की गई है ना कि ये प्लांट आएगा तो ये प्लांट कैसा है, ये पॉइजनस है, मतलब ये सेफ्टी मेजर के सेफ्टी नहीं, सेफ सेफ नहीं है, है ना, सही नहीं है। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या बोला, मतलब इनके लिए बात किसने की, जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के लोग, इन्होंने कहा कि भाई ये जो आप लेकर आ रहे हो है ना, ये जो ऑफिशियल्स थे म्युनिसिपल, उन्होंने ऑब्जेक्ट करा कि ये जो एम आई सी प्रोडक्शन आपने इंस्टॉल कर रहे हो यहाँ पे भोपाल में, तो ये नहीं होना चाहिए, ये सेफ नहीं है, ये सही नहीं है, है ना। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या बोली, गवर्नमेंट ने बात ये बोली कि भाई कंटिन्यूस स्टेटमेंट तो इन्वेस्टमेंट तो चाहिए, है ना, कंटिन्यूस इन्वेस्टमेंट तो होना ही चाहिए। साथ में अब अगर ये प्लांट सेटअप होगा तो इन्वेस्टमेंट तो होगा ही, साथ में फ़ायदा होगा और जो लोग हैं उनको नौकरियां मिलेगी, तो चलो इसलिए सेटअप होने दो। मतलब सरकार ने ये सोच के कुछ नहीं बोला, उसने सरकार ने कहा कि यार इन्वेस्टमेंट भी होगा इनकी तरफ से, साथ में लोगों को नौकरी भी मिलेगी, रोजगार भी मिलेगा। होता है ना कि कोई भी जगह पे कंपनी सेटअप होती है, फैक्ट्री सेटअप होती है, इंडस्ट्री सेटअप होती है, तो मजदूर हो गए, वर्कर हो गए, बहुत से जो लोग हो गए काम करते हैं, कंपनी को ज़रूरत पड़ेगी तो जॉब रखेगी, जॉब देगी, तो इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा, जॉब्स मिलेगी। तो गवर्नमेंट ने ये हवाला दी, ये बात बोली, ठीक है। तो म्युनिसिपल ऑफिशियल्स जो है उन्होंने ऑब्जेक्ट करा, कब, 1979 की बात है, कि ये सेफ्टी वॉयलेशन है, ये जो है ये सेफ्टी को वॉयलेट कर रहा है, तोड़ रहा है। लेकिन जो पोजीशन थी गवर्नमेंट की वॉज दैट, वो ये कह रही थी कि स्टेट को कंटिन्यूस इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, है ना। तो मतलब भोपाल प्लांट से जो भी इन्वेस्टमेंट आएगा तो उसको उस, उसकी ज़रूरत स्टेट को है, तो भाई हम इनको रोक तो नहीं सकते, हमारी कमाई रुक जाएगी, क्योंकि ज़रूरी है ना मैनेज करने के लिए। विच प्रोवाइड्स जॉब, जो जॉब प्रोवाइड करता है, तो ठीक है रहने दो इनको, इनको इनको प्लांट सेटअप करने दो। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, अब मतलब फ़ायदा ये देखा कि इससे हमें भी फ़ायदा हो रहा है, मतलब जॉब्स क्रिएट हो रही, इन्वेस्टमेंट आ रहा है, तो गवर्नमेंट ने सेटअप होने दिया। क्लियर? चलो। It was unthinkable, according to them, to ask UC to shift to cleaner technology or safer procedures. It was unthinkable. ये जो ऐसा था कि उनके अकॉर्डिंग वो ऐसा सोच रहे थे कि यार इसके बारे में अब क्या सोचें, उन्हों की वो यूसी को बोलें कि भाई आप क्या करो, टू शिफ्ट क्लीनर टेक्नोलॉजी और सेफर प्रोसीजर्स, मतलब वो क्या ही बोले उनको कि भाई आप क्या करो, क्लीनर प्रोसीजर ऐसा यूज़ करो भाई, सेफ्टी मेजर यूज़ करो, सेफ्टी को और बढ़ाओ और अच्छा करो। Government inspectors continued to approve the procedures in the plant, even when repeated incidents of leak from the plant made it obvious to everybody that things were seriously wrong. This, as you know, is contrary to what the role of a lawmaking and enforcement agency should be. अब गवर्नमेंट इंस्पेक्टर जो थे वो क्या कर रहे थे, कंटिन्यूसली इस चीज़ को क्या कर रहे थे, इग्नोर करते जा रहे थे, जबकि उन्हें पता था कि यहाँ पे इंसिडेंट ऐसे हो रहे हैं, गैस लीक हो रही है, है ना, लोगों की किसी की किसी की जान चली गई या कोई इंजर्ड हो गया, कोई घायल हो गया, गवर्नमेंट को ये सब पता चल रहा है, लेकिन फिर भी इसके खिलाफ वो लोग कुछ नहीं कर रहे, वो लोग चुप बैठे हुए हैं, ठीक है। क्यों बैठे हुए हैं वो लोग चुप? क्योंकि उनको भाई फ़ायदा मिलेगा इस चीज़ का, है ना, इन्वेस्टमेंट होगा, जॉब्स वगैरह क्रिएट होगी तो सही होगा, अपग्रेड होंगी चीज़ें। तो गवर्नमेंट इंस्पेक्टर ने क्या करा, कंटिन्यूसली जो भी प्रोसीजर हो रही थी प्लांट में वो अप्रूव करते गए। उन्होंने एक सवाल भी नहीं करा कि भाई क्यों कर रहे हो, उससे तो ये होगा, ये दिक्कत होगी, जान जा सकती, नहीं, वो अप्रूव करते गए, अप्रूव करते गए। Even when repeated incident of leaks from the plant made it obvious to everybody that things were seriously wrong, जबकि सबको ये इंसिडेंट देख के सुन के पता चल रहा था कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, बट जो सरकार है वो इनको अप्रूव करती जा रही थी। दिस एज यू नो, जैसे कि आप ये जानते हो कि किससे कॉन्ट्ररी है, जो रोल होता है law making and enforcement agency agency should be, मतलब ये कितना अपोजिट है। अगर हम बोल रहे हैं जो हमारे लिए कानून बनाती हैं, जो कानून को लागू करवाती हैं, कैसी होनी चाहिए, उसके अपोजिट है ये तो। यहाँ तो ये तो अपना फ़ायदा देख रही है, ये देख ही नहीं रही कि कानून है उसको फॉलो करो, है ना, उसको लागू करना है, यहाँ कुछ नहीं देख रही। तो ये क्या है, बिल्कुल कॉन्ट्ररी है, अपोजिट है, जैसा कानून होना चाहिए, जैसी सरकार होनी चाहिए, उसके तो जस्ट अपोजिट है ये तो अपना फ़ायदा देख रही है। क्लियर, सही बात है कि नहीं, फ़ायदा ही तो देख रही है, तभी तो अप्रूव करते गए कंटिन्यूसली। जबकि म्यूनिसिपल जो है ऑफिसर्स कह रहे थे कि भाई इसका सेटअप नहीं होना चाहिए, प्रोडक्शन नहीं होना चाहिए एमआईसी का, मिक का, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, सेफ्टी नहीं है, फिर भी गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया। और आगे भी प्रोजेक्ट जो चीज़ें गवर्नमेंट अलाउ करती गई, करती गई, करती गई, जबकि रिपीटेड इंसिडेंट हो रहे थे और सबको समझ में आ रहा था गलती है। तो इसका मतलब क्या है कि सरकार जैसी होनी चाहिए वैसी नहीं थी उस वक्त। Recently, a large travel agency was asked to pay rupees 8 lakh as compensation to a group of tourists. Their foreign trip was poorly managed and they missed Disneyland and shopping in Paris. Why did the victims of Bhopal gas tragedy then get so little for a lifetime of misery and pain? अब एक ट्रेवल एजेंसी है, है ना, उनको क्या पे करना पड़ा, उनको आठ लाख का कंपनसेशन पे करना पड़ा to a group of tourist, है ना, जो टूरिस्ट का ग्रुप था उनको आठ लाख का कंपनसेशन जो एक ट्रेवल एजेंसी ने पे करा। Their foreign trip was poorly managed and they missed Disneyland and shopping in Paris. क्यों उन्हें कंपनसेशन मिला? रीज़न ये था कि उनका जो डिज्नीलैंड में जो घूमने गए थे वो ढंग से हो नहीं पाया और पेरिस में वो शॉपिंग नहीं कर पाए, तो उसके एवज में इनको क्या मिल गया, आठ लाख का कंपनसेशन। आप सोच रहे हैं, और यहाँ तो लोगों की जान चली गई, लोग आज तक सफ़र कर रहे हैं, है ना, लोगों के अपने चले गए, अब क्या होगा, फिर भी उनको उतना कुछ मिला ही नहीं। अब आप सोचो क्यों डिफरेंस है, क्यों हो सकता है? क्योंकि सरकार इतनी सीरियस नहीं थी, सरकार ने उस चीज़ को ऐसा लिया ही नहीं। सरकार ने क्या बोला, ऐसा कुछ होता ही नहीं, अप्रूव कर दिया कि भाई ठीक है आप आइए, आप दोबारा से जो है पॉपुलेटेड एरिया में आप करिए, फैक्ट्री लगाइए, प्लांट मतलब चलाइए, चालू कर दिया, चालू करवा दिया। क्लियर हुआ? कोई कंफ्यूजन दिक्कत नहीं, मतलब गवर्नमेंट ने कोई इस चीज़ के लिए इनिशिएट या कुछ भी ऐसा नहीं किया। आया समझ में? और यहाँ पे देखो बढ़िया कंपनसेशन मिल गया। तो ये फर्क क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट वैसी नहीं, गवर्नमेंट ने वो कानून इन्फोर्स करा ही नहीं, अपना काम किया ही नहीं। चलो Instead of protecting the interests of the people, their safety was being disregarded both by the government and by private companies. उनका काम क्या है? उनको, उनका काम ये है कि भाई हमें पब्लिक के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है ना, लोगों के इंटरेस्ट को हमें प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है, है ना। लेकिन उनकी सेफ्टी का किसी ने कुछ भी सीरियस नहीं लिया, चाहे वो गवर्नमेंट की बात करें, प्राइवेट कंपनीज की बात करें, इन्होंने कुछ भी सीरियस नहीं लिया, है ना। इन्होंने जैसा चाहा वैसा, जैसा वो करना चाह रहे थे वैसा इन्होंने वैसा वैसा किया, ठीक है। This is obviously not at all desirable, जबकि ऑब्वियसली ये कोई नहीं चाहेगा ना कि सरकार ऐसी हो। प्राइवेट कंपनीज तो क्या ही सीरियस लेगी, उनको तो वैसे ही प्रॉफिट दिखता है। सरकार ने भी ऐसा कुछ किया ही नहीं, उन्होंने भी इस चीज़ को कम ऑल टाइम इग्नोर करा, कुछ प्रोटेक्शन सेफ्टी का काम किया ही नहीं। तो ये क्या माना जाएगा, ये ऑब्वियसली डिजायरेबल नहीं है, ये कोई भी नहीं इसको पसंद करेगा। With more industries being set up both by local and foreign businesses in India, there is a great need for stronger laws protecting workers' right and better enforcement of these laws. जितनी जितनी जो इंडस्ट्रीज हम कह रहे हैं सेटअप हो रही है ना लोकल और फॉरेन बिजनेस की इंडिया में, तो ये ध्यान रखना चाहिए कि इनके लिए सेफ्टी मेजर हो, है ना, ऐसे कानून हो, ऐसे लॉज हो जो इन वर्कर्स को अधिकारों को प्रोटेक्ट कर सके, और साथ में एनफोर्स भी होना चाहिए ना। सिर्फ कानून बनना ही ज़रूरी नहीं, कानून लागू होना भी ज़रूरी है। क्योंकि हमने देखा कि पहले चाहे वन पहले की सरकार हो या प्राइवेट कंपनीज, तो अभी भी कुछ वैसा नहीं देखती कि सर, जो वर्कर का क्या फ़ायदा है, वर्कर के राइट को नहीं देखती, वो अपना फ़ायदा देखती। और जो हम बात करें यूसी प्लांट के टाइम की भोपाल की, तो वहाँ उस टाइम पे सरकार भी अपना फ़ायदा देख रही थी, सरकार ने भी कुछ नहीं करा, इवन अलाउ और कर दिया। तो इससे हमें क्या देखने को मिलता है कि अब जो कंपनी, जैसे जितनी ज़्यादा ज़्यादा इंडस्ट्री जो इंडिया में सेटअप हो रही है, चाहे वो बाहर की कंपनीज कहें चाहे हम लोकल कंपनीज को कहें, तो किस चीज़ की ज़रूरत है भाई, वर्कर के राइट के प्रोटेक्ट करने के लिए कानून की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ऐसे कानून की ज़रूरत है जो वर्कर्स के राइट को प्रोटेक्ट करे और better enforcement of these laws, और इन कानून को एनफोर्स भी होना चाहिए, मतलब लागू भी करना चाहिए, ठीक है। क्लियर हुआ? सही बात है ना, बेचारे जो काम कर रहे हैं, जो काम करके दे रहे हैं, जिसके कारण आपका प्रोडक्ट है या जिसके कारण आपका काम हो रहा है, उसी की सेफ्टी का कोई कुछ मतलब नहीं है, है ना। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट भी उस टाइम पे सीरियस नहीं था, उनको कुछ था ही नहीं, कानून कुछ था ही नहीं, है ना। चलो ठीक है, क्लियर हुआ। सो, इसी के साथ भाई हमारा ये जो टॉपिक है एंड होता है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि क्यों ज़रूरत है कानून को लागू करने की, नए कानून बनने की, क्योंकि भाई सीरियस लिया नहीं जाता। इवन गवर्नमेंट भी अगर इस चीज़ को सीरियस नहीं लेगी, जबकि गवर्नमेंट से ही हम उम्मीद करते हैं, गवर्नमेंट ही होती करता धरता जो कानून बनाती है, जो कानून को लागू कराती है। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अगर आप और भी लेक्चर्स के वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पर देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें सारे के सारे प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.